अस्थमा की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मरीज को प्रिस्क्राइब किया जाता है। एयरवेज को ठीक करने का काम करता है, यानी एयरवेज को बढ़ाने का काम ये मेडिसिन करता है और रिस्पायरेशन को ठीक करने का काम करता है। इनहेलर के साथ में इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। सीओपीडी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है और इसका उपयोग डॉक्टर के द्वारा मरीज को क्या दिक्कत रहती है, क्या तकलीफ रहता है, क्या रोग रहता है, तब डॉक्टर के द्वारा किन किन रोगों में ये प्रिस्क्राइब किया जाता है, इसका डोज क्या होता है, इसका साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, इसे यूज़ कैसे करना होता है, इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से इस वीडियो में बताएंगे।
अस्थमा की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। जब किसी को अस्थमा की समस्या रहती है तब जैसे कि सांस लेने में उनको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत का सामना करना पड़ता है, तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी को अस्थमा की समस्या रहती है तो उसमें क्या देखा गया है कि जब वो सांस लेते हैं तो गड़गड़ाहट सा आवाज़ आता है, तो उस समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। और चेस्ट ब्लॉकेज की समस्या रहती है तो उस समस्या में भी ये डॉक्टर के द्वारा प्रिस्क्राइब किया जाता है। शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ की समस्या रहती है तो उसमें भी डॉक्टर के द्वारा इस समस्या को ठीक करने के लिए ये प्रिस्क्राइब किया जाता है मरीज को। और इस समस्या में क्या देखा गया है कि बहुत ज़्यादा खांसी आता है, खांसी आने की वजह से जो सांस है वो चढ़ने लगता है, तो इन सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा ये प्रिस्क्राइब किया जाता है। इस समस्या की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये कैप्सूल प्रिस्क्राइब किया जाता है। सीओपीडी की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन प्रिस्क्राइब किया जाता है, यानी मरीज को लेने के लिए बताया जाता है डॉक्टर के द्वारा। इस समस्या में क्या होता है कि जो व्यक्ति के लंग्स होते हैं ना, वो काम करना कम कर देते हैं। जो शरीर में व्यक्त हवा होता है ना, वो प्रॉपर रूप से बाहर नहीं कर पाते हैं, जिसके कारण व्यक्ति को थकान के जैसा महसूस होने लगता है। अस्थमा की समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये मेडिसिन सबसे ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। इनहेलर के साथ में ये मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा लेने के लिए मरीज को प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको बताते हैं इस मेडिसिन का क्या क्या साइड इफेक्ट देखा गया है या फिर क्या क्या साइड इफेक्ट हो सकता है। ये मेडिसिन लेने के बाद में अगर आपके पूरे शरीर में काफ़ी ज़्यादा दर्द की समस्या होने लगे तो ये मेडिसिन आप लेना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से तुरंत संपर्क करें। और जैसे कि जो इसका साइड इफ़ेक्ट देखा गया है, आपको बहुत ज़्यादा छींक भी आने लगेगा, यानी छींक भी बहुत ज़्यादा आने लगेगा और आपके हाथ पाँव में कांपने के जैसा महसूस होने लगेगा। शरीर में थकान की समस्या हो सकता है और आपके हाथ पाँव में काफ़ी ज़्यादा दर्द की भी समस्या हो सकता है। अगर ये सब साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ये मेडिसिन बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से आप तुरंत संपर्क करें। आपके सिर में दर्द की समस्या हो सकता है, आपको ईचिंग सा महसूस हो सकता है। इसके सिवा यदि आपको और भी कोई साइड इफ़ेक्ट दिखे तो तुरंत ये मेडिसिन बंद कर दें और अपने डॉक्टर या pharmacist से आप तुरंत संपर्क करें। चलिए अब हम आपको इस कैप्सूल के inhalation के डोज के बारे में बताते हैं। ये कैप्सूल डॉक्टर के द्वारा मरीज़ की दिक्कत, समस्या और उसके एज और उसके बॉडी वेट के अनुसार कैप्सूल डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है।
ये inhalation
चलिए अब हम आपको बताते हैं ये लेना कैसे होता है। इसका जो ट्रांसकेप होता है, जो आपको इनहेल करना होता है, ये डॉक्टर के द्वारा सुबह शाम दिया जाता है, जो आपको इनहेलर में डाल के खींचने के लिए डॉक्टर के द्वारा बताया जाता है। इसका लेने का एक तरीका होता है जो डॉक्टर के द्वारा मरीज़ को समझाया जाता है और सही तरीका से लेने के लिए बताया जाता है।
जिस तरीके से आपका इनहेलर होता है उसी तरीके से डॉक्टर के द्वारा यह मेडिसिन लेने के लिए बताया जाता है।
ये मेडिसिन जब डॉक्टर के द्वारा इनहेलर की सहायता से ये मेडिसिन लेने के लिए बताया जाता है तो लेने से पहले डॉक्टर के द्वारा ये बताया जाता है कि सबसे पहले आप दो से तीन बार गरारा कर लें, उसके बाद में इनहेलर की मदद से ये मेडिसिन लेने के लिए बताया जाता है।
इस।
इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से जाएं, आप अपनी दिक्कत परेशानी बताएं। उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन ले, कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी inhalation, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।